बढ़ते बच्चों में गुस्सा आना नॉर्मल सी बात है और ऐसे में बच्चों के विकास का हम इसे एक हिस्सा मान सकते हैं। कई बच्चे तो ऐसे होते हैं कि स्कूल में पढ़ते वक्त अपने जो दोस्त होते हैं ना, उनके खिलौने छीन लेते हैं, वहीं उन पर चीखने चिल्लाने लग जाते हैं। अगर बच्चों के ऐसे व्यवहार से माता-पिता जो है वो बहुत ज़्यादा चिंता में है। तो दोस्तों, अगर आपका बच्चा गुस्सा करता है ना और चीज़ें ना मिलने पर, उसके पसंद के खाने ना मिलने पर, काम ना करने पर अगर वो झुंझलाहट उसके अंदर आती है, तो ऐसे में आप उसकी इन आदतों को छुड़वाने के लिए कुछ तरीके ज़रूर अपनाएं। ये वीडियो आपके लिए कारगर रहने वाली है। इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे ही बेहतरीन तरीकों के ऊपर जिससे डेफिनेटली आप अपने बच्चे के इस व्यवहार पर कंट्रोल पा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त पूनम। वीडियो शुरू करने से पहले जरूर आप लोगों को एक रिमाइंडर देना चाहूंगी कि अगर वीडियो आपके लिए जरा सी भी हेल्पफुल रहे, वीडियो को लाइक करते चले। साथ ही साथ अगर चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल दबा के रखें, क्योंकि तभी आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइम टाइम पर मिलती रहेगी।
आप ना अपने बच्चों
बच्चों की जरूर कुछ सीमाएं, कुछ एक गाइडलाइंस जो हैं वो डिसाइड कर दीजिए। डेफिनेटली ये बच्चों के ऊपर इम्पैक्ट डालती हैं। बच्चों को आप समझाएं कि आखिर उन्हें दूसरों के साथ किस तरीके का व्यवहार करना है और कैसे व्यवहार करने से उन्हें बचना है। उनके लिए आप कुछ नियम जो है बना सकते हैं। साथ ही साथ आपको जरूर बता दूं कि अगर आपका बच्चा इन नियमों को तोड़ता है तो डेफिनेटली रिवॉर्ड एंड पनिशमेंट जो है एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। तो उसके लिए आप एक डिसाइडेड पनिशमेंट जो है बच्चे के लिए रखें कि अगर आपने मेरी ये बात नहीं मानी तो जो वीक में मैं आपको एक दिन आपका फेवरेट डिश बना के देती हूँ, अब वो आपकी फेवरेट नहीं होगी, मतलब आपके डिसाइड करके नहीं बनाई जाएगी, इस बार मैं बनाऊंगी। ऐसी कोई भी मतलब डेफिनेटली वो कोई कॉर्पोरल पनिशमेंट नहीं होनी चाहिए, बट आप बच्चे को ये ज़रूर उसके जहन में डालें कि हाँ उससे गलती हुई है और उसके रिवार्ड में उसको कंपनसेट करना ही करना पड़ेगा। और इन चीज़ों के ऊपर आप अपनी अडिग रहिए। बच्चों को मारने या फिर बच्चे ने अगर मान लीजिए काट लिया, कुछ गुस्सा किया, कुछ चीज़ फेंक के मारी, तो ऐसे में तुरंत उस वक्त बच्चे को उसकी गलती पर टोके और उसने क्या सही और क्या गलत है उसकी समझ जो है वो उसके साथ अवश्य साझा करें।
हम कह रहे हैं कि
हमारा बच्चा गुस्सा ना करे, बट कैसे आप सिखाएंगे उसे गुस्से से निपटने के क्या तरीके हैं। बच्चे को अपनी भावनाओं को व्यक्त करने के सही तरीके सिखाइए। उसे उसे अगर किसी बात पे वो नहीं समझ में आ रहा है तो लड़ने की बजाय अपनी बात को व्यक्त करना सिखाइए, अपनी बात को एक्सप्रेस करें, बोलकर बताए, अपने गुस्से को बताए दूसरे को कि क्या रीजन है जिसकी वजह से उसे गुस्सा है। इससे बच्चा जो है अपना गुस्सा शांत करना सीखेगा। साथ ही साथ जब आपको ऐसा मतलब आपने देखा कि बच्चे ने अपनी बात आपसे कही और कहीं ना कहीं उसके कहने से या फिर अपने गुस्से को कंट्रोल करने के ऊपर वो काम कर रहा है, तो ऐसे में बच्चे की तारीफ करना जो है वो कभी ना भूलें। इससे उसे एक पॉजिटिव मोटिवेशन मिलता है कि वो सही डायरेक्शन में अपने एफर्ट जो है वो बच्चों में आत्मनियंत्रण का जो गुण है वो नहीं डालेंगे ना, तब तक ये मान के चलिए उनके बिहेवियर कंट्रोल पे हम काम नहीं कर सकते।
जब तक हम अपने
बच्चे में खुद को कंट्रोल करने की जो है क्षमता वो नहीं होती है। बचपन से जब बच्चा पैदा होता है तो रोना और गुस्सा करना ये उसके इनबिल्ट हेरिडिटी होती है कि वो यही काम करते हुए आता है। जब उसे कुछ नहीं आता दुनिया में तब वो रोना जानता है। तो ऐसे में आपका फर्ज बनता है कि उन्हें बताएं कि हर वक्त किसी भी बात पर मार काट नहीं की जा सकती अपनी बात मनवाने के लिए, हर बात पर जिद नहीं की जा सकती, उसे अपनी भावनाओं पर नियंत्रण करना आना चाहिए। कुछ करने और कुछ बोलने से पहले हमेशा हमें ये सिखाना है कि हमारे बच्चों को कि आप उसकी प्रतिक्रिया जो है वो सोच के चले। और अगर लड़कों की अगर मैं बात करूं तो ये बता दिया जाता है कि अगर आप गुस्सा करेंगे तो आप टफ बने रहेंगे, आपको रोना नहीं है, आपको किसी के सामने डरना नहीं है, आपको चीखना है अपनी बातें बनवाने के लिए। इससे आपकी एक टफ आइडेंटिटी जो है वो साबित होगी। और इस चीज़ पर अगर बच्चा ऐसे करता है ना तो उसकी टफ, इस गुस्सेपन को टफ आइडेंटिटी कहकर उसको प्रोत्साहन मिलता है। इससे कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि बच्चे की इनिशियली जो गुस्से की आदतें होती है ना उसमें कहीं ना कहीं माँ बाप की जो मर्जी है वो शामिल होती है। तो ऐसा व्यवहार जो है आप अपनी फैमिली में इनबिल्ट ना होने दें। बच्चा जो है उसके अंदर सारे इमोशन ज़रूरी हैं। अगर उसे गुस्सा आ रहा है तो उसे एक्सप्रेस करने के लिए वो दूसरों पर चीज़ें तोड़े, चीखे चिल्लाए, इससे बेटर है कि वो अपने आप को फील करे कि हाँ वो किस चीज़ के लिए गलत है, किस चीज़ के लिए वो सॉरी फील कर रहा है, या फिर उसे एक्सप्रेस कैसे कर सकता है दूसरों के साथ। इस चीज़ पर बच्चा जो है हमारा ज़्यादा सी बात है ना कि हमारा बच्चा जो है वो कहाँ से सीख रहा है, सराउंडिंग से सीख रहा है, देख कर सीख रहा है, उसकी जितनी भी लर्निंग है वो एनवायरनमेंट से है।
फोकस करें।
तो ऐसे में आपका गुस्सा देखकर भी आपका बच्चा जो है बहुत कुछ सीखता है। घर में माता पिता को देखकर ही बच्चा जो है सीखता है कि किस तरीके से गुस्से पे कंट्रोल करना है या अपने गुस्से को बढ़ावा देना है। छोटी छोटी बातों पर आप गुस्सा करने लग जाते हैं और आपका बच्चा आपको देखकर सीखना शुरू कर देता है। उसके सामने आप अपने गुस्से पर कंट्रोल रखते हैं, अपने गुस्से के कंट्रोल करने के अनुभवों को अगर साझा करते हैं ना तो डेफिनेटली आपका बच्चा वो चीजें देखकर अपने अंदर इंप्लीमेंट करना खुद ब खुद शुरू कर देगा। डेफिनेटली हमारे बच्चे की जो अपब्रिंगिंग है और जिन सराउंडिंग्स में वो पढ़ रहा है, बड़ा हो रहा है, उसमें जो हमारी टेक्नोलॉजी है उसका भी एक बड़ा रोल है। बट टीवी, हमारे बच्चे टीवी देखते हैं, सबके देखते हैं, और ऐसे में इतनी आक्रामक और इतनी डरावनी या गुस्से, लड़ाई, मारधाड़, ऐसी चीजें, ऐसी जो प्रतिक्रियाएं हैं वो बच्चे के मस्तिष्क पे ज़रूर एक ऐसी छवि छोड़ देती हैं जो उनके अंदर ये सारी चीज़ें एलिमिनेट करना शुरू कर देती हैं। तो ऐसी सिचुएशन में एज अ पेरेंट ये हमारी जिम्मेदारी और ज़्यादा बढ़ जाती है कि हम अपने बच्चों को इन सब चीज़ों से काफ़ी हद तक दूर रखने का प्रयास करें, क्योंकि देखिए बचपन ही एक ऐसी चीज़ है जहां पर हम बच्चे के गुस्से को कंट्रोल कर सकते हैं। संभावना अगर ये बढ़ गई कि आपका बच्चा धीरे धीरे बड़ा होता चला गया और उसके अंदर ये सारी क्वालिटीज़ जो है डेवलप होनी शुरू हो गई और बड़े होकर जब आप उसे टोके आपको वो उल्टा जवाब दे, आप उसे कुछ चीज़ के लिए गाइड करें, आपको उसके लिए वो मतलब उल्टा बोले, डांटे, तो इन दैट सिचुएशन आप बच्चों की चीज़ों को कंट्रोल करना आपके लिए नामुमकिन हो जाएगा। आपका बच्चा कहते हैं ना हाथों से निकल गया, ये टिप्पणी आप हर जगह फिर देते हुए फिरेंगे। तो इस चीज़ से बचने के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने बच्चे को बताना है कि अगर आपको कोई गुस्सा आ रहा है बेटा तो आप उसे एक्सप्रेस करिए, आप मुझे बताइए कि आपको किस बात पे गुस्सा आ रहा है। अगर आपको गुस्सा आ रहा है ना तो आपको उसे कंट्रोल करना बहुत आसान होता है, आप उसे इजीली कंट्रोल कर सकते हो। आप बैकवर्ड काउंटिंग कर सकते हो। जब आपको ज़्यादा तेज गुस्सा है आप टेन से वन तक काउंट करो, है ना। आप कहते हो मम्मा मुझे बहुत गुस्सा आता है, तो आप अगर और ज़्यादा आ रहा है तो ट्वेंटी से वन तक करो। अच्छा, जब आपको बहुत ज़ोर से गुस्सा आया करे ना तो आप एक गिलास पानी पी लिया करो। आप पर्टिकुलर कोई स्पेस बना दीजिए, चेयर बना दीजिए कि बेटा जब आपको बहुत तेज गुस्सा आया करे ना आप यहाँ बैठ जाया करिए, ठीक है। आप यहाँ बैठ के म्यूजिक सुन लीजिए, आप यहाँ बैठ के पानी पी लीजिए, आप यहाँ बैठ के मम्मा को बुला लो, मम्मा के साथ बात कर लिया करिए। और ये जो होता है ना कि आप इधर से गुस्सा कर रहे हैं, आपका बच्चा गुस्सा कर रहा है, इधर से आपने कुछ बोला, फिर उसने कुछ बोला और फिर तो बम फूटना ही तय ही है। तो ऐसी सिचुएशन में जब आपका गुस्सा, बच्चा जो है वो गुस्सा कर रहा है, आप उस जगह को छोड़ के चले जाइए कुछ सेकंड्स के लिए। बट ऐसा ना लगे बच्चे को कि अरे मुझे तो इग्नोर कर दिया, मतलब मैं बकरा था, मैं बोले पड़ा था और हमारी मम्मी तो यहाँ से निकल ली। तो उस सिचुएशन में वापस आ जाइए कुछ सेकंड के लिए, अरे कि मैं तो गैस ऑन छोड़ गई, अच्छा ये काम हो गया। बच्चे को ठंडा होने का मौका दीजिए, वापस आइए, वापस आके कुछ मत बोलिए, कुछ भी मत बोलिए, जस्ट गले लगाइए। और जो उसकी रीढ़ की हड्डी होती है, रीढ़ की हड्डी के तार सारे हमारे दिमाग से, मस्तिष्क से जुड़े हुए हैं, उसको सहलाइए। वो बहुत बड़ा एक साइंटिफिक ऐसा फैक्टर है कि अगर किसी को गुस्सा आ रहा है और अगर आप उसकी पीठ को थपथपाते हैं, सहलाते हैं, तो कहीं ना कहीं एक हार्मोन सीक्रेट होता है जो एक पॉजिटिव एनर्जी रिलीज करता है और उस व्यक्ति के मस्तिष्क को शांत करता है, यानी उसके गुस्से को शांत जो है होने का मौका मिलेगा। तो अगर इन सब चीज़ों पे आप ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आप अपने बच्चे के गुस्से पर काफ़ी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, पसंद आई हो, इनमें से कोई भी ऐसा सुझाव आप लोगों को समझ में आया हो या ऐसे सुझाव जो आप अपनी पेरेंटिंग में अप्लाई करते हैं, वो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो वीडियो को लाइक करें और अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया, do subscribe this channel and press the notification bell, तभी आपको मेरी सारी लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहेगी। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।